हेलो फ्रेंड्स, एक्सल की इस टूटोरियल स्रीज में आपका स्वागत है पिछले वीडियो में हमने MS Excel के Find, Search, Replace और सब इस्टिटूट फार्मोले को देखा था कि इन फार्मोले को हम Excel में किस तरीके से उप्योग करते हैं और इनका काम क्या होता है अगर आप लोगों ने यह वीडियो अभी तक नहीं देखा है तो हमारे चैनल पर जाकर इस वीडियो को देखे तो आप लोग अच्छे से समझ जाएंगे Find, Search, Replace और सब इस्टिटूट फार्मोले का काम क्या होता है लेकिन आज की इस वीडियो में हम जानेंगे टेक्ट से रिलेटर जो फार्मोले हमारे होते हैं जैसे Left, Right, Mid, Length, Find, Upper, Lower और Proper इन फार्मोले का काम क्या होता है एक्सल में हम विधवत आप लोगों को समझाएंगे कि इसका वर्ग क्या है इसलिए आप लोग हमारे इस वीडियो को पूरा जरूर देखे तो सबसे पहला जो हमारा इसमें फार्मोला आता है सबसे पहला यहां पर हमारा फार्मोला है Left लेट का काम यह होता है जब हम किसी वर्ड से अगर लेट से कितने सब्द निकालना चाहते हैं तो हम लेट फार्मोले का यूज करते हैं चाहे हमारा कोई word हो, चाहे कोई number लिखा हो, अगर हम left से कितने number चाहते हैं, later चाहते हैं, वह हम left formula की सहाईता से निकाल लेते हैं, तो यहाँ पर हम लगाएंगे equal, और यहाँ पर formula लगा देंगे left, यहाँ पर bracket, open कर लेंगे, फिर यहाँ पर नीचे लिखके आएगा text, हम इस text का address देंगे, और यहाँ पर कामा लगाएंगे, number आप character, left से हम को कितने number चाहिए, हम left से 4 number निकालना चाहते हैं, तो यहाँ पर 4 type करेंगे, पाँ चाहते हैं, तो यहाँ पर 5 type करेंगे, चलिए हम यहाँ पर 4 type करते हैं, और प्राकेट को बंद करके इंटर कर देंगे, फिर इसको हम पकड़ के ड्राइग करेंगे तो जिस तने हमारे यहां पर लेटर नमबर लिखें हैं सभी से फस्ट के चार चार नमबर लेट साइड से निकल के आ जाएंगे तो आप लोग लेटर फार्मूला समझ गए लेकिन इसमें एक खास बात यह होती है जो हमारा लेटर फार्मूला होता है इस पेस को भी काउंट करके इसमें आइड कर देगा चलिए इसको भी देख लेते हैं इसको यहां से करेंगे सेलेक्ट कर दिया डिलीट अब यहां पर हम भी एकड़र फार्मूला लगाते है इकोल और लगाएंगे लेटर को लिएक्म कर लेंगे टेक्षट का आईडर इसने space को भी count कर लिया है, space इसमें add है, इसलिए यहाँ पर मोहित केवल दिखाई दे रहा है, ठीक इसके नीचे यहाँ पर अमन अगरवाल लिखा है, तो अमन में कितने नमबर हैं हमारे, अमन में 4 ही दिये हैं, बीच में एक space है, तो 5 हो गया, फिर एक को count किया, कितने हो कर लेता है, इसलिए यहाँ पर टोटल 5 लेटर आये हैं इसमें, और बीच में एक space है, तो यह 6 इसमें आ जाता है, तो आप लोग समझ दे होंगे कि left formula किस तरीके से काम करता है, ठीक इसी तरीके से right, mid भी काम करता है, यह भी साथ में space को count करता है, और यहाँ पर जो length formula है, यह भी space को count कर लेता है, तो चलिए यहाँ पर right formula लगाते हैं, लगाएंगे equal और formula का नाम डाइब कर देंगे, right formula टाइब करेंगे, type बटल लगाएंगे, हमारा bracket आटोमेटिक यहाँ पर open हो जाएगा, तो right formula का काम यह होता है, जो हमारा यहाँ पर word दिया है, word के right side से कितने number हम अलग करना चाहते हैं, और यहाँ पर add करेंगे, जैसे यहाँ पर text का adder देंगे, कामा लगाएंगे, और हम right side से कितने number चाहते हैं, 4 चाहते हैं, 5 चाहते हैं, example के लिए हम यहाँ पर चाहते हैं, 4 number, 4 type कर देंगे, bracket को यहाँ पर हमको एक close कर लेना है, और enter कर देंगे, यहां पर right side से हमारे 4 later निकल के आ जाएंगे और इसको कर देंगे पकड़ के drag सभी नमबरों से 4-4 हमारे later अलग हो जाएंगे जैसे कुमार में right से 4 U, M, A, R पढ़ता है अग्दरवाल में R, W, A, L पढ़ता है इस तरीके से अगर हमको right से कोई भी later निकालने होते हैं तो हम निकाल लेते हैं कितने निकालने हैं कितने नहीं निकालने हैं वो हम right formula लगा के 4 निकाल लेते हैं यहां पर 2 ही आया ऐसा क्यों क्योंकि यहां पर 2 इसलिए आया है जो यहां पे लिखा हुआ है यहां पे इसमें बीच में दो space छूटे हैं इसलिए यहां पे दो आया है answer इसका तो आप लोग समझ गए left और right formula फिर इसके बाद आता है हमारा mid mid formula क्या है जैसे कि यहां पे कोई जो later दिया है हम उसके बीच के कितने number चाहते हैं बीच के जितने number चाहते हैं तो mid formula लगाके हम बीच के number निकाल सकते हैं यहां पे equal लगाएंगे और mid formula लगाएंगे bracket को open कर लेंगे जिस text से हमको later निकालना है उस text का आइडर देंगे कामा लगाएंगे यहां पे और अब यहां पे लिख्या रहा start number हम किस number से start करना चाहते हैं हम जैसे यच से start करना चाहते हैं यच कितने number पे है तो यह हमारा तीन number पे जैसे एक दो तीन यहां पे three type कर देंगे और कामा लगाएंगे फिर यहां पे number आप इनी किके कितने नंबर चाहते हैं तीन तहरे चाहते हैं और ब्राकट को इहां पे कर देंगे पे तो यहां पे यहां पर आपकड़ कर देंगे समय से तीन तीन यहाँ पे निकल के आ गया है और जिसमें दो आया है उसमें इसने space को भी यहाँ पे count कर लिया, यहाँ पर जैसे KIT लिखा है, यहाँ पर KIT पूरा लिखा हुआ है, यहाँ पर AN लिखा है, तो 3 कितने नमबर पे था है, यह हमारा automatic आ जाएगा, 807 हो जाएगा तो mid formula आप लोग समझ गए होंगे कि जो mid formula होता है middle के नमबर निकालता है और right formula किसी भी word से right के नमबर निकालेगा और left left के नमबर निकालता है, तीनो फार्मूला आप लोग अच्छे से समझ गए हैं, फिर इसके बाद जो हमारा next formula है next formula है len formula len formula की सहाइता से किसी भी word के अंदर हमको पता करना होता है कि इसमें कितने later लिखे हुई हैं तो हम len formula लगाते हैं यानि कि later count करना है तो len formula लगा के हम उस later को count कर लेंगे कि उसमें कितने later लिखे हुई हैं और len formula साथ में इस पेस को भी अकाउंट करता है चलिए हम देखते हैं यहां पर लगाएंगे एक्वल और फार्मूले का नाम टाइप करेंगे लेन ब्राकेट को कर लेंगे ओपन इस टेक्स्ट का आइडर दे देंगे ब्राकेट बंद करके इंटर कर देंगे तो जो हमारा मोहित कुमार लिटर लिखे हैं अमन अगरवाल में इसी तरीके से अंकित वर्मा में 11 और यह हमारा एक मोबाइल लंबर लिखा है इसमें 10 है लिखा एभी मोबाइल लंबर लेकिन इसमें चौदार है ऐसा क्यूं क्यों यहां पर बीच में जो खाली जगा दिखाई दे रही है यहां पे ह हमारा जो len formula start को भी count कर लेता है तो यहां पर हमारा 5. 5. 10. 11. दो इस तठीक चे कोई भी हमको लेटर number count करने होते हैं तो हम लेज़ार लगाते हैं आप लो count formula समझ रहे होंगे कि call Camtect या कोई mathematical नमबर होँ उनको भी Count कर लेता है तो आप लोग पता है find formula की सहायता से किसी भी word में अगर हमको पहचान करनी हो कि कोई later किस number पे है उसकी position पता करनी होती है तो हम find formula का यूज करते हैं एक चीज़ याद रखना जो हमारा find formula है find formula हमारा case sensitive formula होता है चलिए इसका हम अभी यहाँ practical देखते हैं तब आप लोग अच्छे से समझ पा find और यहाँ पर bracket open कर लेंगे find text हम कहों सा text ढूड़ना चाहते हैं जैसे मोहित कुमार लिखा इसमें से हमको यह जो लिखा है यह कि पोजीशन पता करना है कि यह कितने number पे है तो यहाँ पर यह टाइप करेंगे हम इसमें double code से इसको बंद कर लेंगे फिर कामा लगाएंगे और यहाँ पर within text दिया है यहाँ इसको किस text के अंदर रोड़ना चाहते हैं तो यहाँ पर address लगाएंगे इसका इडर देंगे कि क्यों इस text के अंदर हमें find करना है यह की position क्या है इसका address दिया यहाँ पर start number लिख कि आ रहा है हम अभी इसमें देखेंगे कि इसका use क्या होता है यहाँ पर हमने मौहित कुमार का आइडर दे दिया bracket को बंद कर देंगे और इंटर करेंगे तो जो यहाँ पर यह की position है तीन नमबर क्योंकि यह तीन नमबर पर है जैसे यह हम एक और दो फिर यह मारा तीन नमबर पर आता है फिर इसमें जैसे है इसमें हमारे capital letter में भी लिखा है और इसमाल लेटर में भी लिखा है अगर अब हमको यहाँ पर पहचान करनी है कि यह की position क्या है तो हम यहाँ पर इतको लगाएंगे और टाइप कर देंगे find formula यहाँ पर फार्मूला टाइप किया bracket को open कर लिया find text हम काउन सा text find करना चाहते है तो यहाँ पर हम capital A की जो position है हम ओ find करेंगे capital A की position क्या है कामा लगाएंगे within text इस text का आइडर ते देना है यहाँ पर हमने इतना लिखा bracket को बंद करके enter कर देंगे तो यहाँ पर जो A लिखा है A की position कौन सी है 1 इस A की position 1 है लेकिन यहाँ पर एक A भी लिखा है एक A भी लिखा है अगर इस A की पह formula फिर लगा देंगे find formula तो फिर यहाँ पर हम formula लगाते है equal all type कर देंगे find find a type किया फिर bracket open कर लेना है double quote के अंदर capital A type कर देना है क्योंकि हम तीन नमबर पर जो capital A लिखा है इसकी पहचान करना कि है कितने position पर है तो यहाँ पर हम type कर देंगे double quote के अंदर capital A कामा लगाएंगे जिस text के अंदर हमको ढूड़ना है उसका idea देंगे कामा लगाएंगे लेकिन अब यहाँ पर start number जो है इसका काम है तो पहला जो capital A था इसकी क्या position थी एक थी लेकिन जो एक के बाद जो A है उसकी पहचान करनी है तो यहाँ पर two type कर देंगे कि two के बाद जो capital A पहले पढ़े उसकी position बताना है तो यहाँ पर two type करेंगे bracket को बंद करके enter कर देंगे यहाँ पर तीन आ जाएगा क्योंकि जो A capital letter में A लिखा है इसकी position तीन number में है अगर इसकी position जानना है कि इन के बाद जो A है इसकी कौन सी position है तो इसी फार्मूले में edit कर देंगे और यहाँ पर type कर दें है तो हमारा छे नंबर पर A है जैसे यहाँ पर अमन में कितने letter लिखे अमन में चार है बीच में एक space है space को भी इसने count किया फिर यहाँ पर छे नंबर पर A आता है तो A को type कर लेगा जैकिन अब एक चीज यहाँ पर याद रखना कि यहाँ पर capital letter में A लिखा है और यहाँ इसमाल लेटर में A लिखा है अगर इसमाल लेटर की हमको पहचान करनी होती है तो यहाँ पर हम इसमाल लेटर ही type करेंगे जो हमारा find formula होता है find formula का sensitive formula होता है यह देख लेते हैं जैसे यहाँ पर अभी capital A लिखा है और हम फोर जो है start number इसको यहाँ से हटा देंगे और capital A के इसमाल लेटर करके इंटर करेंगे तो अब डारेट यहाँ पर इसमाल एक ही position बताएगा क्योंकि इसमाल ए हमारा कितने number पे 9 नमबर पे है कर इसी में हमको इस position को जानना कि जो सबसे लास्ट में ए है इसकी क्या position है तो यहाँ पर इडिट करेंगे और यहाँ पर 9 आया है क कामा लगा के 10 टाइप कर देंगे क्योंकि 9 के बार आर है तो आर की position 10 हो जाएगी 10 position के बाद जो हमारा ए है उसकी position पहचान करना है तो यह हमारा जो है small लेटर में 12 नमबर पे है तो इस तरीके से find formula यूज होता है लेन, mid, right, left और find formula भी आप लोग समझ गए होंगे फिर इस अपर formula जैसे यहां पे हमारा कोई word लिखा है यह small में भी है और capital में भी है अगर अपर formula लगाएंगे तो जितने भी यहां पे हमारे word लिखें सारे के सारे capital later में हो जाएंगे यहां कि अपर formula small letter से capital later में convert कर देता है यहां पर एक को लगाएंगे और formula लगाएंगे अपर formula ल तो आपर फार्मूला आप लोग समझ गए हैं अपर फार्मूला किसी भी वर्ड को को वो कैप्ताल लेटर में कर देता है ठीक इसी तरीके से लोर फार्मूला होता है अपर का उल्टा होता है लोर फार्मूला जितने भी वर्ड होंगे उसको यह इसमाल लेटर में कर देता है यहां पर अमन लिखा है कैप्ताल लेटर में अगरवाल इसमाल में लिखा है इस तर मोहित कुमार है मोहित कुमार इसमाल लेटर में आ गया अमान अगरवाल भी इसमाल लेटर में है अंकित वर्मा भी हमारा इसमाल लेटर में है तो मोहित यहां पर यहां पर इम जो है कैप्टल लेटर में है के भी कैप्टल लेटर में है लेकिन यहां पर मोहित कुमार अगरव अमन अगरवाल और अंकित वर्मा यह हमारे सभी इसमाल लेटर में आ जाएंगे तो आप लोग समझ गिये होंगे कि अपर फार्मूला कैप्टाल लेटर में कनवर्ड करता है लोर फार्मूला हमारा इसमाल लेटर में कनवर्ड कर देता है फिर इसके बाद प्रॉपर अग्रवाल का पहला यह जो है यह हमारा क्यैप्ट सब्सक्राइब हं मैं प्रॉपर फार्मुला टाइप करेंगे और यहां प्रॉपर कर लोब bracket open कर नेंगे और इस Text का ID vamos किऄ देंगे इंटर कर देंगे अभी मोहित कुमार सेहीं लिखिया रहा है कि मोहित कुमार यहां पर इसा तरीके से लिखा है और लेकिन जा को और गपर कीध We cooling अमन का अります Vura Sem hai अ क्यूडर से लिखा ना अमन का पहला आा यह एग लेटर में है यहां पर अमन अगरवाल सही तरीके से लिग गया इस तरीके से हमारा प्रॉपर फार्मूला काम करता है तो आई होप हमें उमीद है आप लोगों को लेप्ट, राइट, मिड, लेन, फाइंट, अपर, लोवर और प्रॉपर फार्मूले समझ में आये होंगे कि इन फार्मूले का यूज क्या होता है और इनका हम एक्सल में वर्ट किस तरीके से करती हैं फिर इसकी अगली वीडियो में हम जानेंगे कुछ और important फार्मूले जैसे event, odd फार्मूला, mod फार्मूला, power फार्मूला, squirt और trim फार्मूला के इन फार्मूले का काम क्या होता है त चैनल पर पहली बार हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्य बाद हम मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ नई जानकारी के साथ ठैंक्स पार दिस वाचिंग वीडियो